हाँ तो दोस्तों, आज है चौबीस फरवरी और आज शाम को साढ़े सात बजे से दो बड़े मुकाबले खेले जाने वाले हैं। एक तो है पीएसएल का, जैसे कि आप स्क्रीन पर देख सकते हो। दूसरा जो मुकाबला खेला जाएगा वुमेन्स प्रीमियर लीग का, वो खेला जाएगा RCB versus UP women's team के बीच में। फ्रेंड्स, दोनों मैच हम इस वीडियो में कवर करने वाले हैं, तो प्लीज़ वीडियो को लास्ट तक देखिएगा। सबसे पहले तो हम बात कर लेते हैं जो मुकाबला खेला जाएगा लाहौर कलंदर वर्सेस कराची कराची किंग्स का। चौबीस फरवरी यानी कि आज शाम को साढ़े सात बजे से गद्दाफी स्टेडियम लाहौर के ग्राउंड पर यह मुकाबला खेला जाएगा। क्या प्लेइंग इलेवन इस मैच में उतर सकती है, कौन से बदलाव देखने को मिल सकते हैं, head to head record, pitch report और बहुत सारी इन्फॉर्मेशन इस वीडियो में मिलने वाली है, तो प्लीज़ वीडियो के साथ बने रहिएगा। उससे पहले फ्रेंड्स, अगर आपने अभी तक हमें टेलीग्राम पर फॉलो नहीं किया है तो टेलीग्राम के लिंक वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगी, जाकर आप हमें टेलीग्राम पर जरूर से फॉलो कीजिएगा। सबसे पहले हम बात कर लेते हैं पिच रिपोर्ट के बारे में। तो यहाँ पर हम डायरेक्टली स्टेट से देखेंगे टोटल जो टी ट्वेंटी के यहाँ पर अभी तक मुकाबले खेले गए हैं पीएसएल के, वो छियालीस मुकाबले खेले गए हैं, उसमें अट्ठाईस मुकाबले जीते हैं पहले बल्लेबाजी करने वाली टीम ने, अठारह मुकाबले जीते हैं बाद में बल्लेबाजी करने वाली टीम ने। फर्स्ट इनिंग का एवरेज स्कोर एक सौ पिचहत्तर से एक सौ पिचासी के बीच में अभी तक यहाँ पर आए। वहीं पर हाईएस्ट दो सौ पैंतालीस का बना है, लोवेस्ट यहाँ पर बना है वो बना है सेवेंटी सिक्स का। स्कोरिंग पैटर्न से अगर हम चेक करें तो डेढ़ सौ से कम अभी तक हमने यहाँ पर सात बार स्कोर देखा है। डेढ़ सौ से एक सौ सत्तर के बीच में ग्यारह बार, एक सौ सत्तर से एक सौ नब्बे के बीच में चौदह बार और एक सौ नब्बे से ऊपर हमने जो स्कोर देखा है वो देखा है यहाँ पर चौदह बार। तो जाहिर सी बात है फर्स्ट इनिंग का एवरेज स्कोर देखें या फिर हम देखें स्कोरिंग पैटर्न, उसके आधार पर लग रहा है पूरी तरह से बल्लेबाजी अनुकूल ये विकेट है। लास्ट के कुछ मुकाबले जो यहाँ पर अभी तक खेले गए हैं उसमें स्कोर आप देखिए एक सौ छियासठ, एक सौ सत्तर, एक सौ चौपन, एक सौ सत्तावन, एक सौ सत्तासी, एक सौ अट्ठासी, दो सौ छः और एक सौ नब्बे। तो मतलब पूरी तरह से बल्लेबाजी अनुकूल ये विकेट नजर आ रहा है। पेसर ने इन मुकाबलों में इकतीस विकेट निकाले थे, जबकि स्पिनरों को तेरह ही विकेट यहाँ पर मिले हैं। मतलब स्पिनरों के लिए उतनी ज़्यादा मदद यहाँ पर नहीं है। हेड टू हेड की बात की जाए, टोटल सत्रह मुकाबले यहाँ पर खेले गए दोनों टीमों के बीच में, उसमें कराची का पलड़ा भारी रहा है। ग्यारह मुकाबले कराची किंग की टीम ने जीते, छह मुकाबले लाहौर कलंदर की टीम ने जीते हैं। रिसेंट फॉर्म भी हम देख लेते हैं, कराची की टीम पिछले पांच मुकाबलों में दो मुकाबले जीत कर आ रही है और दो ही मुकाबले लाहौर की टीम भी जीत कर आ रही है इनके पिछले पांच मुकाबलों में। अब हम बात करेंगे यहाँ से प्लेइंग इलेवन के बारे में कि कौन सी प्लेइंग इलेवन हमें लाहौर कलंदर की टीम से देखने को मिल सकती है। तो भैया एस फरहान है, फ़खर जमान, Arvind Anderson, Sikandar Raza, S Khan, Abdullah Shafique, Carlos Brathwaite, George, Shaheen Afridi, Haris Rauf और जमान खान। बहुत अच्छी प्लेइंग इलेवन है, जितनी अच्छी बल्लेबाजी उतनी अच्छी गेंदबाजी भी हमें इस टीम की नजर आती है। अब मैं बात करूँ स्टार्टिंग लास्ट ओवर गेंदबाजों के बारे में, तो भैया शाहीन अफरीदी, हरीश राउफ और जमान खान स्टार्टिंग के ओवरों में गेंदबाजी करते हुए नजर आ सकते हैं। लास्ट के ओवरों में जमान खान, हरीश राउफ और शाहीन अफरीदी आपको गेंदबाजी करते हुए नजर आ सकते हैं। अब फ्रेंड्स प्लेयर ये जो फॉर्मेट है इसको हम थोड़ा सा शॉर्ट में कवर करेंगे, सिर्फ रिसेंट फॉर्म पर थोड़ा सा फोकस करेंगे और कोई बड़ा जो अच्छा प्लेयर होगा उसको मैं थोड़ा सा हाईलाइट कर दूंगा। तो भैया एस फरहान की अगर हम बात करें, पिछले अगर इनके तीन मुकाबले देखे जाए तो दो बासठ और सत्तावन, दो अर्धशतक आए हैं, मतलब अच्छी लाइन में नजर आते हैं। फखर जमान की बात करूं इकतालीस, छः, तेरह, तैंतीस, नौ, उन्नीस, उतनी अच्छी लाइन में नहीं है।
Are when and Dussen की अगर हम बात करें तो पिछले चार मैचों में एक, दो और तीन अर्धशतक इन्होंने जमाए हैं। सिकंदर राजा तेईस रन, अठारह रन एक विकेट, चालीस रन दो विकेट, मतलब कप्तान कप्तान की चॉइस हमें नजर आते हैं। फिर हम बात कर लेते हैं एस खान के बारे में, सॉरी जे खान के बारे में। तो आप देखोगे सोलह रन जीरो विकेट, पैंतालीस run zero wicket, zero wicket और दो विकेट, मतलब ग्रैंड लीग पिक बन सकते हैं आपके लिए। अब्दुल्ला शाफी की बात करें तो भैया पिछले कुछ मुकाबलों में कोई बड़ा स्कोर नहीं आया है इनकी तरफ से। फिर हम देखेंगे कार्लोस ब्रेथवेट के बारे में। कार्लोस ब्रेथवेट आप देख सकते हो zero wicket, zero wicket, एक विकेट, जीरो विकेट, विकेट तो इनको मिल नहीं रहे और ना ही ये रन बना रहे, मतलब पूरी तरह से फ्लॉप चल रहे हैं। जॉर्ज की बात करूं, पिछले दो मुकाबलों में इन्होंने तीन विकेट निकाले हैं। अब हम बात कर लेंगे शाहीन अफरीदी के बारे में। शाहीन अफरीदी दो विकेट, एक विकेट, जीरो विकेट, दो विकेट, जीरो विकेट, एक विकेट। वहीं पर आप देखो 2023 से 24 के बीच में 40 मैचों में छप्पन विकेट ये निकाल कर आ रहे हैं। हरीश राउफ की फॉर्म थोड़ी सी खराब चल रही है, पिछले चार मैचों में सिर्फ एक ही विकेट इनको मिला है। बात कर लेते हैं जमान खान के बारे में। जमान खान कंसिस्टेंटली विकेट निकाल रहे, चाहे एक ही एक ही विकेट मिल रहा है लेकिन वो भी मिल रहा है। बात कर लेते हैं कराची किंग की टीम से। वीडियो दो मैच हम कवर कर रहे हैं तो वीडियो थोड़ा सा शॉर्ट में ही हम कवर करेंगे, लेकिन डिटेल आपको पूरी मिल रही है। अब कराची की टीम से आप देखोगे शान मसूद है, एम अखलाक है जो ग्रैंड लीग पे है, मोहम्मद जो है ये ग्रैंड लीग पिक आपके लिए बन सकते हैं। James Vince, Shoaib Malik, Kieron Pollard, Mohammad Nawaz, Daniel Sams, मतलब बहुत ही अच्छा ऑलराउंडर सेक्शन इनका नजर आता है, मतलब बल्लेबाजी और ऑलराउंडर सेक्शन। फिर इरफान खान, हसन अली, मीर हमजा और तबरेज शामसी, बहुत अच्छी प्लेइंग इलेवन नजर आ रही है इस टीम की। स्टार्टिंग लास्ट ओवर गेंदबाजों की अगर मैं बात करूं तो भैया मीर हमजा, डेनियल सेम्स और हसन अली स्टार्टिंग के ओवरों में गेंदबाजी करते हुए नजर आ सकते हैं। लास्ट के ओवरों में हसन अली, डेनियल सेम्स और मीर हमजा गेंदबाजी करते हुए नजर आ सकते हैं। अब यहां से अगर हम देखें तो भैया शान मसूद की तरफ से कुछ बड़ी पारियां आई है, मतलब बहुत बेहतरीन फॉर्म में है शान मसूद। फिर हम देखेंगे मोहम्मद अखलाक की हम बात करें, शायद हाँ वो मैंने उसमें बताया था प्लेइंग इलेवन में। तो रिसेंट फॉर्म देखिए चौबीस, सैंतीस, पाँच और तेईस, मतलब एवरेज फॉर्म इनकी चल रही है। फिर हम देखेंगे जेम्स विंस का रिकॉर्ड अगर हम देखें तो भैया कुछ अर्धशतक इनकी तरफ से देखने को हमें मिले हैं रिसेंटली। शोएब मलिक उनतीस रन एक विकेट, मतलब ऑलराउंडर सेक्शन, ऑलराउंडर वाला प्रदर्शन है। फिर तिरपन रन जीरो विकेट, दस रन और उन्नीस रन। कायरान पोलार्ड बल्लेबाजी जल्दी आ जाती है तो बड़े स्कोर में तब्दील करने की क्षमता रखते हैं। आप देखिए बैक टू बैक नाबाद रहे हैं ये। मोहम्मद नवाज एक wicket, zero wicket, zero wicket, zero wicket, तीन विकेट। मोहम्मद नवाज को हम लेते हैं तो प्रॉपर गेंदबाज के तौर पर ही लेते हैं, क्योंकि बल्लेबाजी क्रम थोड़ा नीचे रहता है, रन बना दिए तो बना दिए, बाकी विकेट तो इनको बहुत कम मिल रहे हैं। फिर हम बात कर लेते हैं डेनियल सेम्स के बारे में। डेनियल सेम्स की फॉर्म उतनी अच्छी नज़र नहीं आ रही जिसके लिए जिनके लिए ये जाने जाते हैं। इरफान खान तैंतीस, बत्तीस और सत्तर रन।
हसन अली, अब इनकी फॉर्म पर एक नज़र डालें, तीन विकेट, जीरो विकेट, एक विकेट, एक विकेट, जीरो विकेट, एक विकेट और चार विकेट, अच्छा काम कह सकते हैं। मीर हमजा का काम भी और भी बेहतरीन रहा है, तीन विकेट, एक विकेट और दो विकेट इन्होंने निकाले हैं। अब यहाँ से हम देखें तबरेज़ शामसी, तो भैया इनकी फॉर्म उतनी अच्छी नज़र नहीं आती, सिर्फ एवरेज प्रदर्शन कहूँगा मैं। तो चलिए अब बात कर लेते हैं मेरी टीम के बारे में। तो दोस्तों सबसे पहले हम बात कर लेते हैं विकेट कीपर सेक्शन में। तो विकेट कीपर सेक्शन में देखोगे आप एस फरहान का ऑप्शन है, लेकिन मोहम्मद अखलाक का भी बहुत शानदार ऑप्शन है, इन्हें आप अपनी बैकअप टीम में जरूर ट्राई कीजिएगा। फिलहाल हमने फरहान को लिया है। अब यहाँ से मैं पांच बल्लेबाज लेकर चलूँगा, फ़खर जमान, जेम्स विंस, शान मसूद और यहाँ से मैंने लिया है कायरन पोलार्ड और रशी वेंडन डशन को। तीन मैंने ऑलराउंडर लिए हैं, एक तो मैंने सिकंदर राजा को लिया है, दूसरा मैंने डेनियल सेम्स को लिया है, तीसरा मैंने शोएब मलिक को लिया है। आपके पास जो ऑप्शन है कार्लोस ब्रेथवेट का ऑप्शन है, ग्रैंड लीग में ही ट्राई कीजिएगा, बाकी मोहम्मद नवाज को आप लेकर चल सकते हैं। दो मैंने यहाँ से बॉलर लिए हैं, एक तो शाहीन अफरीदी को, दूसरा मैंने लिया है हसन अली को। लेकिन अगर लाहौर की पहले गेंदबाजी आ जाती है तो आप एक काम कर सकते हो, हरीश राउफ को यहाँ पर लेकर चल सकते हो। बाकी जमान खान का भी ऑप्शन है, लाहौर की टीम के प्लेयर है ये भी, लेकिन मैं यहाँ से हसन अली को फिलहाल ले रहा हूँ। कप्तान उपकप्तान की बात कर लेते हैं। दोस्तों मेरे जो कप्तान होंगे थोड़े रिस्की कप्तान होंगे, शाहीन अफरीदी मेरे कप्तान होंगे, उप कप्तान मैंने बनाया है वो बनाया है सिकंदर राजा को। चलिए टीम का प्रीव्यू देखते हैं। दोस्तों मेरी जो टीम है कुछ इस प्रकार आपको देखने को मिलेगी। इसके बाद मैं वुमेन्स प्रीमियर लीग का जो मैच है आज उसकी भी टीम देने वाला हूँ, प्लीज़ वीडियो को पूरा देखिएगा। फिर फ़खर जमान को मैंने लिया है, कायरन पोलार्ड, सिकंदर राजा, शाहीन अफरीदी, चारों बेस्ट प्लेयर मेरी टीम में आ गए। फिर यहाँ से James Vince, Daniel Sams, S Farhan, हालांकि मोहम्मद को भी ले सकते हो, वो भी अच्छे ऑप्शन है विकेट कीपर सेक्शन में। फिर शान मसूद, आरविन डशन, शोएब मलिक और हसन अली। अब फ्रेंड्स हरीश हरीश राव का बहुत अच्छा ऑप्शन है, आप चाहे तो यहाँ पर चेंज कर सकते हो टॉस के अकॉर्डिंग भी। अब हम बात कर लेते हैं जो वुमेन्स प्रीमियर लीग का RCB वर्सेस यूपी का मैच है, उसकी भी एक झलक देख लेते हैं, टीम देख लेते हैं। तो दोस्तों जैसा कि आप सभी को पता है, इस वीडियो में हम दोनों मैच कवर कर रहे हैं, पीएसएल और वुमेन्स प्रीमियर लीग का। तो दूसरा जो मुकाबला आज इस वीडियो में हम कवर कर रहे हैं वो कर रहे हैं शाम को साढ़े सात बजे से ही होगा, RCB वर्सेस यूपी वॉरियर्स के बीच में वुमेन्स प्रीमियर लीग का मुकाबला। तो जल्दी से प्लेइंग इलेवन पर एक नज़र डाल देते हैं, पिच रिपोर्ट पर एक नज़र डाल देते हैं। उससे पहले टेलीग्राम पर जुड़ जाइएगा, लिंक आपको टेलीग्राम की वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। अब फ्रेंड्स वुमेन्स प्रीमियर लीग के अभी तक यहाँ पर जो मुकाबले खेले गए हैं वो नौ मुकाबले हुए, हालांकि एक मुकाबला मैंने ऐड नहीं किया, हालांकि उससे कोई ज़्यादा फर्क पड़ेगा नहीं एवरेज वगैरह पर, लेकिन हम मान के चलते हैं टोटल जो मुकाबले अभी तक यहाँ पर नौ मुकाबले खेले गए उसमें चार मुकाबले पहले बल्लेबाजी करने वाली टीम ने जीते हैं और पांच मुकाबले जीते हैं बाद में बल्लेबाजी करने वाली टीम ने, क्योंकि एक मुकाबला वीडियो बना टाइम रनिंग था। अब हम बात कर लेते हैं एवरेज स्कोर के बारे में। फर्स्ट इनिंग का एवरेज स्कोर 135 से 150 के बीच में रहता है। यहाँ पर हाईएस्ट एक का यहाँ पर बना है, लोवेस्ट यहाँ पर ध्यान रखना लास्ट वाला मैच मैंने कवर नहीं किया, लोवेस्ट यहाँ पर निन्यानवे का बना है। स्कोरिंग पैटर्न की बात करें, डेढ़ सौ से कम यहाँ पर छह बार स्कोर देखने को मिला है, डेढ़ सौ से एक सौ उनसत्तर के बीच में दो बार स्कोर हमें देखने को मिला है। मतलब एक बैलेंस विकेट है, लेकिन वुमेन्स मैच के अकॉर्डिंग कह सकते हैं बल्लेबाजी थोड़ी बेहतरीन यहाँ पर हो सकती है। अगर हम बात करें पिछले कुछ मुकाबलों की तो आप देखोगे उसमें हमने जो स्कोर देखा है 114, 104, निन्यानवे, 100, एक सौ तिरपन, एक सौ सत्रह और भैया एक सौ तिरसठ और इक्यानवे। तो स्कोर देखने पर हमें पता चलता है कि एक बैलेंस विकेट है, जितना ज़्यादा एडवांटेज बल्लेबाजों को मिलता है उतना ही ज़्यादा गेंदबाजों को भी मदद यहाँ पर मिल सकती है। पेसर ने इन मुकाबलों में बाईस विकेट लिए थे, जबकि स्पिनरों ने चौबीस विकेट यहाँ पर निकाले हैं। अब बात कर लेते हैं हेड टू हेड मुकाबलों के बारे में। दोनों टीमों के बीच में अभी तक तीन मुकाबले हुए हैं, उसमें एक एक मुकाबला दोनों टीमों ने जीता है और एक मुकाबले में शायद रिजल्ट नहीं निकला था, ऐसा कुछ हुआ था, लेकिन हम मान के चलते दो ही मुकाबले हुए, एक एक मुकाबला दोनों ने जीता है। बात कर लेते हैं यहाँ से प्लेइंग इलेवन के बारे में। rcb की अगर प्लेइंग इलेवन की मैं बात करूं तो भैया स्मृति मानना है, Sophia Devine, S मेघना, Perry, Richa Ghosh, Disha, Andy Clerk, Georgia Wareham, Shreyanka Patil, Swapna Asha और रेणुका सिंह ठाकुर। जितनी अच्छी बल्लेबाजी उतनी ही अच्छी इनकी गेंदबाजी भी हमें नजर आती है। ऑलराउंडर सेक्शन भी बहुत दमदार इनका हमें नजर आता है। स्टार्टिंग लास्ट ओवर गेंदबाजों के बारे में बात की जाए तो रेणुका सिंह ठाकुर सिंह ठाकुर, एंडी क्लर्क और सोफिया डिवाइन स्टार्टिंग के ओवरों में गेंदबाजी करती हुई नजर आ सकती है। लास्ट के ओवरों में एंडी क्लर्क, जॉर्जिया वरेम और रेणुका सिंह आपको गेंदबाजी करती हुई नजर आ सकती है। बात कर लेते हैं प्लेयर रिकॉर्ड्स पर। इन पर हम थोड़ा ज़्यादा फोकस नहीं करेंगे, आप आपके हिसाब से आप देख लीजिएगा। सिर्फ प्लेइंग इलेवन हम टीम देखेंगे क्योंकि ये वीडियो थोड़ा सा शॉर्ट में हम कवर करने वाले। फिर भी रिसेंट फॉर्म का मतलब लास्ट के कुछ मैचों में इन्होंने इतने रन बनाए, हेड टू हेड मतलब सामने वाली टीम के सामने, वेन्यू मतलब इस ग्राउंड पर ये नहीं खेली है। वुमेन्स प्रीमियर लीग के आठ मुकाबलों में इन्होंने उन्नीस की एवरेज से रन बनाए। तो ये रिकॉर्ड आपके हिसाब से आप देख सकते हो अगर आपको जरूरत है तो। बाकी फिलहाल हम शॉर्ट में ही ये वीडियो कवर करेंगे। जैसा कि ऋचा घोष ले या न ले, ये भी एक कंफ्यूजन आज होने वाला है। तो इनकी रिसेंट फॉर्म देखिए, विकेट कीपर भी हैं, साथ साथ चौबीस रन, तेईस रन, उन्नीस और छन्नू रन, मतलब ले लेना तो बनता है। फिर हम बात कर लेते हैं यहाँ से एंडी क्लर्क, काफ़ी लोगों को कंफ्यूजन होगा लेकिन बता दूं बीस रन एक विकेट, चौदह रन दो विकेट, अठारह रन एक विकेट रिसेंटली इन्होंने बना है, मतलब ग्रैंड लीग पिक आपके लिए बन सकती है ये। फिर हम देखेंगे यहाँ से श्रेयंका पाटिल जो कि विकेट टेकिंग गेंदबाज है, जैसा कि यहाँ देखकर ही पता चलता है, एक विकेट, दो विकेट और तीन विकेट इन्होंने रिसेंटली लिए हैं। अब बात कर लेते हैं रेणुका सिंह ठाकुर जो कि काफ़ी लोगों को इन पर ज़्यादा भरोसा कर रहे होंगे, लेकिन आप देखो पिछले कुछ मुकाबलों में सिर्फ एक ही विकेट इनको मिला है। बात कर लेते हैं यूपी की प्लेइंग इलेवन के बारे में। यूपी की प्लेइंग इलेवन देखें तो अलाइसा हेली है, श्वेता सहरावत। अब इस टीम में कंफ्यूजन है सी अट्टापट्टू को लेकर, सी अट्टापट्टू खेलेगी तो किन की जगह खेलेगी, क्या वो ओपनिंग करेगी, ओपनिंग करेगी तो क्या श्वेता सहरावत बाहर बैठेगी, ये थोड़ा कंफ्यूजन रहने वाला है इस प्लेइंग इलेवन में। फिर हम बात कर लेते हैं दिनेश है, ताहिला मैकगर्थ, किरण, ग्रेस हैरिस। अब अगर अट्टापट्टू खेलेगी तो कहीं ना कहीं ग्रेस हैरिस को बाहर बैठना पड़ सकता है। फिर दीप्ति शर्मा, सोफिया एसलस्टन, अंजलि सरवनी, राजेश्वरी गायकवाड़ और पार्श्वी चोपड़ा। तो ये प्लेइंग इलेवन हमें देखने को मिल सकती है यूपी की टीम से। स्टार्टिंग और लास्ट ओवर गेंदबाजों के बारे में बात की जाए तो भैया अंजलि सरवनी, दीप्ति शर्मा और राजेश्वरी गायकवाड़ स्टार्टिंग के ओवरों में गेंदबाजी करती हुई नजर आ सकती है। लास्ट के ओवरों में सोफिया एसलस्टन, दीप्ति शर्मा और पार्श्वी चोपड़ा आपको गेंदबाजी करती हुई नजर आ सकती है। बाकी ये आपके हिसाब से आप देख लीजिएगा रिकॉर्ड। रिकॉर्ड्स पर मैं थोड़ा सा ज़्यादा टाइम नहीं लूँगा। तो दोस्तों रिकॉर्ड के अनुसार भी आप अपनी टीम बनाकर चल सकते हैं। तो डायरेक्टली चलते हैं ऐप पर, देख लेते हैं मेरी टीम। दोस्तों सबसे पहले बात कर लेते हैं विकेट कीपर सेक्शन में। तो यहाँ से मैंने ऋचा घोष को लिया है और मैंने लिया है अलाइसा हेली को। दोनों बहुत अच्छी प्लेयर मेरी टीम में आ जाती है। और बल्लेबाजी सेक्शन में मैंने सिर्फ एक ही बल्लेबाज लिए, वो लिए मैंने स्मृति मानना को। हाँ, डेनियल वाइट अगर खेलती है तो बल्लेबाजी क्रम पहले चेक करना पड़ेगा और खेलेगी तो किसकी जगह, ये कंफ्यूजन है। ग्रेस हैरिस खेलती है तो देखना होगा क्या बल्लेबाजी क्रम रहता है और गेंदबाजी ऑप्शन कितने, क्या ये गेंदबाजी करेगी या नहीं करेगी, वो भी नोटिस करना पड़ेगा टॉस के बाद में। फिर हम देखें यहाँ से तो कोई खास ऑप्शन मुझे नजर नहीं आता, तो फिलहाल मैंने स्मृति को ही अपनी टीम में जगह दी है। ऑलराउंडर मैंने पांच लिए हैं, पेरी को मैंने लिया है, सोफिया डिवाइन को मैंने लिया है, ताहिला मैकगर्थ को मैंने लिया है और दीप्ति शर्मा को मैंने लिया। अट्टापट्टू के खेलने पर डाउट है, फिफ्टी फिफ्टी परसेंट चांस है, अट्टापट्टू खेल भी सकती है और नहीं भी खेल सकती। फिलहाल हम मान के चलती है चल रहे हैं अगर ये खेलेगी तो अपनी टीम में हम लेकर चलेंगे इनको। बाकी सोफिया मोलिनिक्स का बहुत अच्छा ऑप्शन है, लेकिन खेलेगी तो किसकी जगह देखने वाली बात होगी। एंडी क्लर्क का यहाँ पर शानदार ऑप्शन है, एंडी क्लर्क को ले सकते हो ऋचा घोष की जगह। बाकी मुझे नहीं लगता यहाँ पर कोई चेंजेस करना चाहिए। हाँ, सोफिया एसलस्टन अगर सॉरी अट्टापट्टू नहीं खेलती तो हम एंडी क्लर्क को लेकर चल सकते हैं। तीन गेंदबाज मैंने लिए हैं, एक तो मैंने सोफिया एसलस्टन को लिया है, रेणुका सिंह ठाकुर को मैंने लिया है और जॉर्जिया वरेम को मैंने लिया है। ग्रैंड लीग में मैं रेणुका सिंह ठाकुर को ड्रॉप कर कर चलूंगा। कप्तान जो मेरी होगी वो होगी सोफिया डिवाइन, वो कप्तान मेरी होगी। उप कप्तान फिलहाल मैंने यहाँ पर बनाया है सी अट्टापट्टू को, लेकिन चांसेस ये हैं कि ये शायद इस मैच में ना खेले, तो हम कप्तान कप्तान ताहिला मैकगर्थ या फिर दीप्ति शर्मा का बहुत अच्छा ऑप्शन है, इनमें से भी कर सकते हैं। और आप चाहें तो पेरी को भी अपनी टीम का वाइस कैप्टन बनाकर चल सकते हैं। हाँ, एक और नाम है सोफिया एसलस्टन, विकेट टेकिंग गेंदबाजी, ये भी बहुत अच्छी ऑप्शन है, तो आप टॉस के अकॉर्डिंग भी इन्हें कप्तान कप्तान बनाकर चल सकते हैं। चलिए टीम का प्रीव्यू देखते हैं।
तो दोस्तों मेरी जो टीम है कुछ इस प्रकार आपको देखने को मिलेगी। इस वीडियो में हमने पीएसएल का मैच भी कवर किया है और वुमेन्स प्रीमियर लीग का मैच भी कवर किया है, तो दोनों की टीम जरूर देख लीजिएगा। और हाँ, टेलीग्राम से जुड़ना, टेलीग्राम की लिंक आपको वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। तो यहाँ से हमने हेली को लिया है, पेरी मेरी टीम में आ गई। अट्टापट्टू फिफ्टी फिफ्टी परसेंट है खेलने के इनके चांस, नहीं खेलेंगे तो हम एंडी क्लर्क को ले लेंगे इनकी जगह। फिर सोफिया एसलस्टन को मैंने लिया है, स्मृति मांधना, सोफिया डिवाइन, रेणुका सिंह ठाकुर, ऋचा घोष, ताहिला मैकगर्थ, दीप्ति शर्मा और जॉर्जिया वरेम। कप्तान तो मुझे सोफिया डिवाइन ठीक लग रही है, लेकिन उप कप्तान अगर अट्टापट्टू नहीं खेलती तो उप कप्तान के लिए आपके पास पेरी का ऑप्शन है, एसलस्टन का ऑप्शन है, दीप्ति शर्मा है और ताहिला मैकगर्थ है। इनमें से भी आप उप कप्तान अपनी टीम का बनाकर चल सकते हो। फाइनल टीम के लिए टेलीग्राम पर जुड़िए, लिंक वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में। Thank you very much.